दोस्तों अगर आप एसपीपी के स्टूडेंट हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूँ, इतना ज़्यादा सिंपल बताने जा रहा हूँ, अगर आप उसे देख लोगे तो आपका 10 मार्क्स दोस्तों पूरा का पूरा कंफर्म हो जाएगा। हो सकता है कि आप इसके पहले बहुत कुछ पढ़ रहे होंगे, आपके दिमाग में नहीं जा रहा होगा, पर यहाँ पे कुछ तरीका बिल्कुल भी अलग बता रहा हूँ। मैंने बोला कि हमारा क्रैश कोर्स दोस्तों ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। क्रैश कोर्स में मैं किस तरीके से चीज़ें कवर करा रहा हूँ यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। अब देखो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस का इतना अच्छा लेवल बढ़ जाएगा ना दोस्तों कि बोलोगे यार सर इतना मजा आ गया, 10 मार्क्स तो कंफर्म हो गया तुरंत। तो आज और कल में, मतलब कल से हमारा क्रैश कोर्स स्टार्ट हुआ और आज दो दिन में दोस्तों हमने solid geometry पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया। तो वहां पे डिटेल लेक्चर्स और जो हम क्रैश कोर्स में चीजें पढ़ाते हैं उसमें बहुत सारी चीजें अलग होती है। किस तरह से हम वहां पे थोड़ा पढ़ाने का तरीका अलग होता है, मतलब सम वहां पे हम थोड़ा अलग तरीके से पढ़ाते हैं। जैसे अब देखो यहाँ पे कोन है, कोन में ये दो टोटल दोस्तों टू टाइप के सम आते हैं। डिटेल लेक्चर्स में हम जब पढ़ाते हैं तो हम पहले टाइप 1 कवर कराते हैं, फिर टाइप 2 कवर कराते हैं। पर अब आपको ये सोचना है कि ये टू टाइप के सम है तो ऐसा क्या दिमाग लगाया कि सर इसमें स्टेप्स क्या होंगे, कैसे समझ में आएगा, और हर बच्चा इसका आंसर दे रहा था। देखो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, देखो ये देखो ये तो, अ, सिलेंडर का पार्ट है, मैं आगे आपको दिखाता हूँ। हर बच्चा, एक एक बच्चा इसका आंसर दे रहा था। तो अगर आपको भी अगर क्रैश कोर्स से जुड़ना होगा तो कॉमेंट सेक्शन में लिंक है, आप जुड़ सकते हो भाई। नहीं तो 2-3 दिन के बाद आओगे तो बाद में पछतावा ये हो जाएगा कि यार पहले दिन से होना चाहिए था। और मैं ये देख रहा हूँ कि बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं, जितने बच्चे हैं बहुत जी जान से मेहनत कर रहे हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कोन में ये दो टाइप के सम आपको सबसे पहले कवर करना चाहिए। यहाँ पे अल्फा जो है दोस्तों, अल्फा क्या होगा पता है, प्रेजेंट होगा, और यहाँ पे अल्फा क्या होगा दोस्तों, एब्सेंट होगा। तो ये आपको सबसे पहले ये चीज क्लियर हो जानी चाहिए। अगर अल्फा प्रेजेंट है तो बस आपको दो चीज पे ध्यान देना है। ये एक्सिस होता है दोस्तों, इसको हम एक्सिस बोलते हैं और इसको हम जनरेटर बोलते हैं। एक्सिस और जनरेटर का बस अपने को डीआरएस चाहिए दोस्तों। क्या चाहिए? डीआरएस। आप में से बहुत सारे लोग को शायद डीआरएस भी ना पता हो, इसलिए वहां पे भी मैंने बेसिक से लेक्चर स्टार्ट किया था दोस्तों। अब बस आपको ये दो डीआरएस अगर मिल गए ना तो आपका काम हो जाएगा। अब दोस्तों इसका डीआरएस ये देखो, ये है, ये जो नीचे दिखाई दे रहा है ना, ये एक्सिस का इक्वेशन है, तो ये नीचे डीआरएस है। तो यहाँ पे इसका जो डीआरएस है दोस्तों, अगर मैं बात करूं तो क्या है दोस्तों, 2 है, 3 है और 4 है। और इसके डीआरएस को हम ए वन लेते हैं, बी वन लेते हैं और दोस्तों सी वन लेते हैं, सिंपल सा। अब दोस्तों मैं अगर इसके डीआरएस की बात करूं तो इसका डीआरएस निकालते टाइम दोस्तों आपको एक पॉइंट यहाँ पे कंसीडर करना होगा पी, और यहाँ पे मैं एक्स ले रहा हूँ, वाई ले रहा हूँ, जेड ले रहा हूँ। अब यहाँ पे अगर आप इसका डीआरएस निकाल रहे हो तो इसको इसमें माइनस करोगे, तो यहाँ पे देखो मैं डीआरएस निकाल रहा हूँ जनरेटर का, तो यहाँ पे एक्स माइनस वन ले रहा हूँ, तो ये क्या आएगा दोस्तों, एक्स माइनस वन। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, वाई माइनस टू, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, जेड माइनस थ्री, अब दोस्तों ये आपका दूसरा डीआरएस है, तो ये क्या हो जाएगा ए टू बी टू और ये सी टू। अब करना कुछ नहीं है दोस्तों, सम सॉल्व हो गया। अब बस यहाँ पे आप एक फॉर्मूला अप्लाई कर दो दोस्तों, cos alpha which is equal to, मैंने क्या बोला, ए ए लिखो, बी बी लिखो, सी सी लिखो, और दोस्तों यहाँ पे ट्वेल्व, यहाँ पे भी ट्वेल्व, यहाँ पे भी ट्वेल्व, यहाँ पे अंडर रूट में क्या आएगा दोस्तों, A one square B one square C one square, under root में क्या आएगा दोस्तों, A two square B two square और सी टू स्क्वायर। बस अब देखो दोस्तों ए वन है आपके पास, ए वन ए टू यहाँ पे रख दो। अगर आप ये देखो ये बी वन बी टू है आप यहाँ पे रख दो, सी वन सी टू है यहाँ पे आप रख दो, हो गया काम। अब देखो ए वन ए, ये A one B one C one कहाँ से आया, यहाँ से आया। ये वाला भी पॉइंट आपको पता है कि इसको माइनस करके मिलेगा। बस इसके अंदर सभी वैल्यूज पुट कर दो। कॉस अल्फा का वैल्यू भी यहाँ पे आपको समझो थर्टी डिग्री दिया है, थर्टी डिग्री रख दो, और फिर इस पूरे इक्वेशन को आप क्या कर दो, सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। इवन लेक्चर्स के अंदर मैंने पूरा इक्वेशन सॉल्व करके भी दिखाया, पूरा का पूरा इक्वेशन सॉल्व करके दिखाया कि कैसे कैलकुलेशन को फास्ट करते हैं। तो ये चीज वहां पे, और हर बच्चे, बहुत सारे बच्चे आंसर्स भी दे रहे थे कि हाँ इसका ऐसा है। तो मैं चाह रहा हूँ कि आप भी यूट्यूब पे पढ़ रहे हो तो आप भी अच्छे से मेहनत करो, ऐसा नहीं कि, क्योंकि इस बार का जो सिलेबस है ना दोस्तों mathematics 2 का बहुत डिफिकल्ट है, और मोस्ट ऑफ द बच्चे जाते हैं mathematics 2 में अगर ध्यान नहीं देते अच्छे से, तो इसलिए बहुत अच्छे से ध्यान देना। अब दोस्तों देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अल्फा जो है एब्सेंट है। अगर अल्फा एब्सेंट है तो आपको क्या करना चाहिए, अगर अल्फा एब्सेंट है दोस्तों तो ऐसे केस में आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ सम में दिया होगा कि ये जो हमारा कोन है दोस्तों वो एक पॉइंट से पास हो रहा है। सपोज मैं यहाँ पे पॉइंट ले ले रहा हूँ, थ्री कॉमा टू कॉमा वन, ऐसा आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा दिया होगा सम में, आज ही जाके सम देखना। तो यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा दिया होगा, तो यहाँ से आप अल्फा तुरंत निकाल सकते हो। अब देखो आपको इसका डीआरएस तुरंत पता है, एक्सिस का, एक्सिस का डीआरएस क्या है, टू है, थ्री है, फोर है, तो ये क्या हो गया A one B one C one. अब आपको इसका डीआरएस निकालना है तो इसका डीआरएस आप कैसे निकालोगे, थ्री माइनस वन, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू, टू माइनस टू जीरो, और यहाँ पे दोस्तों one minus three minus two, तो ये क्या हो गया आपका ए टू बी टू और सी टू। अब दोस्तों ये वाला सेम टू सेम आपको क्या करना है, ये same to same cos alpha वाले फॉर्मूले में पुट करना है, A one A two B one B two C one C two upon under root of, यहाँ पे भी सेम अंडर रूट, मतलब यही वाले फॉर्मूले में ये पूरा का पूरा पॉइंट पुट करो, यहाँ से आपको तुरंत अल्फा मिलेगा। अब अल्फा मिलेगा उसके बाद ये वाला procedure same to same repeat करना है। अब रिपीट क्या करना है, डीआरएस देखो आपके पास A one B one C one ये वाला ही है, पर आपको जब दूसरा वाला जब डीआरएस आप लोगे, जैसे ही आपको अल्फा मिल जाएगा तो दूसरा वाला डीआरएस दोस्तों एक्स के टर्म में होना चाहिए। तो आप यहाँ पे फिर से एक पॉइंट ले लोगे, जैसे उसमें लिया था एक्स वाई जेड, फिर क्या करोगे एक्स माइनस वन, फिर क्या करोगे y माइनस टू, फिर क्या करोगे दोस्तों z माइनस थ्री। अब ये क्या हो गया आपका ए टू, बी टू और सी टू। अब दोस्तों आपको क्या करना है, ये वाला पार्ट है, अब ये दोनों को आपको लेना है, इस फॉर्मूले में पुट करना है, अल्फा भी आपके पास है, आपका आंसर आ जाएगा। तो ये तरीका होता है स्मार्ट तरीके में कैसे चीज़ों को पढ़ना। बाद में आपको सम भी सॉल्व करना है, ऐसा नहीं कि बस इतना कर लिया नहीं चलेगा, सम भी सॉल्व करना है। आप जाके चेक करोगे, हमने कल का भी दो घंटे का लेक्चर्स लिया, आज का भी दो घंटे का लेक्चर्स लिया और बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पूरे की पूरी चीज़ों को कंप्लीट किया। अब दोस्तों अगर अब बारी आती है सिलेंडर की, अगर आपने इतनी चीज़ें कंप्लीट की, इसमें एक और टाइप है, आप मेरा डिटेल लेक्चर्स देख लेना या तो आप बुक में देख लेना, आपको समझ में आएगा। आप यूट्यूब पे मैं इतना तो आपको हेल्प कर सकता हूँ। इसमें एक और टाइप है जो मैंने उसमें बताया कि जब अगर समझो अगर पॉइंट वहां से नहीं पास हो रहा है तो कैसे निकालेंगे। अब दोस्तों देखो सिलेंडर है, सिलेंडर में तो बस भाई आप एक सम अच्छे से सॉल्व कर लोगे ना, आपका फाइव मार्क्स कंफर्म हो जाएगा। बस इसी में तीन चार तरह के सम्स आते हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे एक पॉइंट आपको लेना है x comma y comma z, ये हमेशा कंसिडर करना है। यहाँ पे आपको ये एक्सिस का इक्वेशन दिया रहेगा, x minus one upon three, y minus two upon two and z minus two upon two. तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको तुरंत समझ गया। अगर देखो अभी भी अगर कोई देख रहा है तो आपका एक्चुअली डीआरएस ये वाला कॉन्सेप्ट आपको बेसिक लेक्चर में कवर होता है। कल के लेक्चर्स में मैंने वहाँ पे उनको कवर कराया था, पर आपको भी ये समझ में आया कि ये एक्सिस का क्या है, आपका डीआरएस है। अब दोस्तों यहाँ पे ए पॉइंट है, ए पॉइंट दोस्तों ये जो माइनस के बाद रहेगा ये रहेगा वन है, माइनस के बाद क्या है दोस्तों टू है, फिर से क्या है दोस्तों टू है, ये आपको पता चल गया। दोस्तों आपको क्वेश्चन के अंदर रेडियस दिया होगा, सपोज रेडियस हमें टू दिया है, यहाँ पे दोस्तों एम है, तो आपको सबसे पहले क्या फाइंड आउट करना है दोस्तों पीएम। पीएम तो हमारे पास है दोस्तों टू, कोई दिक्कत नहीं है। ये पीएम का आप स्क्वायर कर दो तो क्या हो जाएगा दोस्तों फोर। फिर आपको एपी निकालना है दोस्तों, एपी, एपी का आपको डिस्टेंस निकालना है, पर मैं बोला कि डिस्टेंस रूट के फॉर्म में निकालते हैं, रूट को आप यहाँ पे ले लो, स्क्वायर हो जाएगा। तो आप डायरेक्ट कैसे डिस्टेंस निकालना बहुत ईजी है, x minus one, x minus one का स्क्वायर, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वाई माइनस टू का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों जेड माइनस टू का स्क्वायर। हाँ, ये आपका पूरा का पूरा डिस्टेंस हो गया एपी का, पीएम भी हो गया। अब नेक्स्ट है दोस्तों एएम निकालना है। एएम निकालते टाइम दोस्तों आपको क्या करना है पता है, यहाँ पे, यहाँ पे जो आपको ये ए बी सी मिला है ना, उससे आपको एल एम एन निकालना है, एम एन निकालना है, और बहुत सिंपल है। देखो ऊपर थ्री लिख दो, यहाँ पे ऊपर टू लिख दो, और यहाँ पे भी ऊपर टू लिख दो, और नीचे रूट में सबका सेम आएगा, सेम वैल्यू आएगा। आप बोलोगे सर ये रूट कैसे आएगा, बहुत सिंपल है यार। आपको क्या करना है पता है, देखो ये थ्री का स्क्वायर, देखो रूट के अंदर थ्री का स्क्वायर ले लो, टू का प्लस टू का स्क्वायर ले लो, प्लस टू का स्क्वायर ले लो, तो नीचे देखो अंडर रूट ऑफ सेवनटीन आ गया, तो यहाँ पे भी under root of seventeen, under root of seventeen हो गया। तो यहाँ पे देखो मैं लिख रहा हूँ two upon under root of seventeen, हाँ इसके बाद ब्रैकेट आएगा। फिर से दोस्तों दूसरा क्या है, two upon under root of seventeen, sorry पहला थ्री है, फिर ब्रैकेट आएगा, फिर यहाँ पे क्या आएगा two upon under root of seventeen, फिर यहाँ पे ब्रैकेट आएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है पता है, इसके ब्रैकेट में जो चीज़ है वो यहाँ पे लिख दो एक्स माइनस वन, इसके ब्रैकेट में क्या है वाई माइनस टू, इसके ब्रैकेट में क्या है जेड माइनस टू, स्क्वायर मत लिखना। ये आपका ए एम हो गया, ये आपका यहाँ पे ए पी है दोस्तों और ये पी एम है। बस इस वाले ट्राइंगल में पाइथागोरस अप्लाई कर दो, ए पी का square equal to P M का स्क्वायर और यहाँ पे ए एम का स्क्वायर। बस ये ए पी के नीचे ए पी का वैल्यू लिखो, पी एम की जगह पी एम का, ए एम की जगह ए एम का, आपका काम खत्म हो गया। बस अब क्वेश्चन इसमें अलग-अलग चार पांच टाइप के क्वेश्चन अलग-अलग घुमा के आते हैं, वो मैंने क्रैश कोर्स के अंदर बताया। बाकी आप यूट्यूब पे मुझे देख रहे हो तो आपको बुक से कवर करना चाहिए। बाकी मैं इतना मेहनत करके दे रहा हूँ, यही बहुत बड़ी बात है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय, टेक केयर। अगर आपको अच्छा लगा ऐसा बाकी लेसन का भी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ बोलना। अब देखो जो मेरा ये वीडियो देखा उसका टेन मार्क्स कंफर्म, टेन से ज़्यादा है पर मैं टेन ही लिख रहा हूँ। और जिसको अगर क्रैश कोर्स में आना होगा फटाफट आ सकता है। चलो जय हिंद दोस्तों।